नमस्कार दोस्तों, औषधि ज्ञान को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको एक और सुंदर औषधि से परिचय कराऊंगा। ये पौधा नहीं है, इसका ये बहुत बड़ा विशाल पेड़ होता है और हिंदुस्तान में, हिंदू धर्म में और बौद्ध धर्म में इसका बहुत ज़्यादा महत्व है और ये बहुत ज़्यादा पूजनीय है। इस पेड़ का नाम है पीपल। इसके पीपल से, जो पेड़ से सब कोई परिचय होगा, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उसके बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि मैं जो वीडियो डालूं उसकी जानकारी आप तक पहुंच सके। इसका एक बहुत ही गुप्त और रहस्य भरा प्रयोग है। इसके जो पत्ते होते हैं उनको अगर आप तोड़ करके और जिस भी व्यक्ति को सर्प ने काटा है अगर कान में डाल देंगे तो आप देखेंगे कि सर्प का जहर दूर कर लेगा। दोस्तों, उसको आप बड़ी ज़ोर से खींचिए बाहर को, वरना सर्प का रोगी तड़फड़ाएगा और उसका पत्ता अंदर को खींचेगा। सर्प के रोगी को दो चार व्यक्ति पकड़े रहें और कान में डाल करके जहर पूरा खिंचवा लें। और ये जो जटा है ना इसकी, ये बरग ये बरगद की भांति इसकी जटा होती है, लेकिन छोटी छोटी होती है। ये जटा वाला पीपल है। तो जो इसकी जटा है ना वो बहुत ज़्यादा गुणकारी है। आप इन जटाओं को लेकर के और सुखा करके और उसमें कूट पीस करके और सतावर का चूर्ण मिला कर लें और फिर अगर आप दूध के साथ सेवन करते हैं ना, तो ये आपकी जो जवानी है उसको बरकरार रखता है, बुढ़ापे के लक्षण नहीं आने देता। आपके जो चेहरे में झाइयाँ पड़ गई हैं, आप जो चलने फिरने में थकावट महसूस करते हैं, आप जो कमजोरी आपको आ गई है, आपकी जो धातुओं की धातुक्षीणता हो गई है, उसमें ये बहुत ज़्यादा गुणकारी और बहुत ज़्यादा लाभकारी है, जो मैंने योग बताया। इसकी आप पत्तियों को इसकी आप पत्तियों को लेकर के और दो पत्तियों को ले लें और कूट पीस करके आप इसका सोरस निकाल लें और फिर थोड़ी एक दो दाना काली मिर्च का मिला करके पिला देते हैं उस पीलिया के मरीज को, जिनको बरसों से पीलिया बना रहता है, तो आप देखेंगे कि पीलिया भी इसमें ठीक हो जाता है। दोस्तों, पीलिया तो ठीक होता ही होता है, साथ ही साथ ही अस्थमा में बहुत ज़्यादा गुणकारी है। जिनको पुराने से पुराने दमा है तो भी क्या करेंगे, जो आप इसकी छाल को लेकर के खीर बनाएंगे, खीर बना करके अगर खीर का सेवन करते हैं तो फिर आपकी अस्थमा दूर हो जाती है। ये गुर्दे की खराबी, कब्ज, पेट दर्द, रक्त शुद्धि, दस्त, लीवर की खराबी, पुरुषों की ताकत के लिए ये बहुत ज़्यादा गुणकारी और बहुत ज़्यादा लाभ।